इंदौर के विशेष गृह बालक से भागे आठ बाल अपचारियों की खोज जारी है। इस बीच कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने घटना की मजिस्ट्रियल जांच के आदेश दिए हैं। जांच चार प्रमुख बिंदुओं पर होगी। कलेक्टर ने जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए दो हफ्तों का समय दिया है।
बुधवार तड़के परदेशीपुरा स्थित विशेष गृह बालक से आठ बाल अपचारी भागने में सफल हो गए थे। आठ बाल अपचारियों में से चार सजायाफ्त थे, जबकि चार बाल अपचारियों का प्रकरण ट्रायल में चल रहा है। घटना को गंभीरता से लेते हुए जिला न्यायाधीश सुशील कुमार शर्मा ने जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के सभी सदस्यों की बैठक आहत कर परिसर की सुरक्षा बढ़ाने के निर्देश दिए थे। कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने भी गुरुवार को घटना के मजिस्ट्रियल जांच के आदेश दिए। जांच जांच चार बिंदुओं पर आधारित होगी, जिसमें स्टाफ की लापरवाही, व्यवस्था की खामी, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी और पूर्व में हो चुकी घटनाओं के बाद क्या कदम उठाए गए हैं।
ये बहुत दुखद घटना है और बड़ी घटना भी है। एक ही I mean अल सुबह एक ही जगह से आठ बच्चों का वहाँ से भाग जाना। और कल उसके बाद हम लोगों ने सीनियर ऑफिसर के साथ और जुडिशरी की टीम के साथ वहाँ का स्थल निरीक्षण भी किया था। और घटना की गंभीरता को देखते हुए मैंने ऑलरेडी मजिस्ट्रेट जांच के आदेश कर दिए हैं। जांच के जो दो तीन प्रमुख बिंदु हैं, उस पर सबसे पहले ये देखेंगे कि क्या उस घटना में वहाँ पे जो स्टाफ पदस्थ है होमगार्ड के होमगार्ड का स्टाफ भी है और जो रेगुलर स्टाफ है वहाँ का अधीक्षक हैं, जो सपोर्टिंग स्टाफ है, अगर उनमें किसी भी तरह की लापरवाही परिलक्षित हुई तो उनमें उनमें कार्रवाई का प्रस्ताव रहेगा।
कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए पंद्रह दिनों का समय दिया है। इधर विशेष गृह से भागे बच्चों की खोज जारी है। POLICE ने भिंड धार खंडवा में भी भागे हुए बच्चों की तलाश के लिए टीमें भेजी है। गौरतलब है कि करीब दो माह पहले भी इस विशेष गृह से आठ बच्चे भागने में कामयाब हुए थे, जिसमें से तीन को पकड़ लिया गया है। इस घटना के बाद भी न तो महिला बाल विकास विभाग ने संज्ञान लिया और न ही जिला प्रशासन ने। यदि समय रहते सुधार हो जाते तो शायद यह घटना ही नहीं होती। अब देखना होगा कि जिला न्यायाधीश द्वारा दिए गए सुधार के निर्देशों का पालन होता है या फिर किसी बड़ी घटना के इंतजार में अधिकारी हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं। Bureau report, Dabang news.